नमस्कार विद्यार्थियों, हम मध्यकालीन भारतीय इतिहास के प्रमुख स्रोतों के अंतर्गत मुगलकालीन भारतीय इतिहास के स्रोतों के बारे में अध्ययन कर रहे थे। उसी क्रम में आज हम मुगलकालीन कुछ प्रमुख ग्रंथों के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं आज का हमारा ये वीडियो। जो नेक्स्ट जो ग्रंथ है मुगलकालीन भारतीय इतिहास की जानकारी के स्रोत के रूप में, वो है बादशाहनामा। बादशाहनामा या पादशाहनामा। लेखक है मोहम्मद अमीन कजवीनी, अर्थात कजवीनी कृत पादशाहनामा। इस ग्रंथ के जो ये लेखक है मोहम्मद अमीन कजवीनी, ये शाहजहाँ के शासनकाल के पाँचवें वर्ष शाही सेवा में प्रविष्ट हुए। कजवीनी ने जो अपनी प्रथम रचना रची थी उसमें शाहजादा औरंगजेब की सुधाकर हाथी से हुई मुठभेड़ का विवरण प्रस्तुत किया। जो सम्राट शाहजहाँ थे उन्होंने इस रचना की काफ़ी प्रशंसा की थी। इसके पश्चात उसने शाहजहाँ के बुंदेला अभियान पर भी एक रचना लिखी। शाहजहाँ इस रचना से इतना प्रभावित हुआ कि उसने कजवीनी को दरबारी इतिहासकार नियुक्त कर दिया। शाहजहाँ ने अपने शासन के आठवें वर्ष कजवीनी को उसके शासनकाल का इतिहास लिखने का आदेश दिया। शाहजहाँ ने कजवीनी से कहा कि तुम मेरे शासनकाल का इतिहास लिखो। तो कजवीनी ने अपना ये जो ग्रंथ है बादशाहनामा या पादशाहनामा, इस ग्रंथ की रचना शाहजहाँ के आदेश पर की थी। ये जो ग्रंथ है इस ग्रंथ में शाहजहाँ के शासनकाल के प्रथम दस वर्षों का वर्णन है। बाद में ऐसा लगता है कि शाहजहाँ को कजवीनी की जो शैली है लिखने की वो पसंद नहीं आई, अतः उसने उसको आगे का हाल लिखने से रोक दिया और अब उसके जो दरबारी इतिहासकार का या राज्य इतिहासकार का जो पद था उस पद से भी उस कजवीनी को हटा दिया गया। कजवीनी का ये जो ग्रंथ है बादशाहनामा, ये तीन भागों में विभाजित है। पहला जो भाग है उसमें शाहजहाँ की बाल्यावस्था से लेकर सिंहासनारोहण तक की घटनाओं का वर्णन किया है।
बादशाहनामा के दूसरे भाग में कजवीनी ने शाहजहाँ के शासन के प्रथम दस वर्षों की घटनाओं का वर्णन प्रस्तुत किया है। और जो तीसरा भाग है, उस तीसरे भाग में उसने उस समय के प्रमुख संतों, फकीरों और विद्वान लोगों का उल्लेख किया है। अपने इस ग्रंथ में कजवीनी ने अपने संरक्षक अर्थात जो सम्राट शाहजहाँ थे, उनके प्रति काफ़ी उदारता दिखाई है। शाहजहाँ ने जैसे उदाहरण के तौर पर कह सकते हैं कि शाहजहाँ के जो आरंभिक जीवन का उल्लेख करते समय कजवीनी ने लिखा कि शाहजहाँ द्वारा जहांगीर के विरुद्ध किए गए विद्रोह का जो कारण था वो नूरजहाँ थी। नूरजहाँ के कारण ही शाहजहाँ ने अपने पिता के विरुद्ध विद्रोह किया था और कजवीनी ने अपने इस ग्रंथ में नूरजहाँ की कड़ी आलोचना की है। विद्यार्थियों, आप जानते हैं नूरजहाँ जहांगीर की पत्नी थी, जिससे जहांगीर ने 1611 ईस्वी में विवाह किया था। ये शेर अफगान की विधवा थी और जहांगीर ने इसे सर्वप्रथम नूरजहाँ का जो पहले का जो नाम था वो मेहरुन्निसा था और जहांगीर ने सर्वप्रथम इसको नौरोज नामक त्योहार पर देखा था और इसके बाद 1611 ईस्वी में जहांगीर नूरजहाँ से विवाह कर लेता है और बाद में नूरजहाँ का जहांगीर के शासन प्रशासन में काफ़ी हस्तक्षेप रहता है। तो जो कजवीनी लिखता है कि शाहजहाँ ने जहांगीर के विरुद्ध जो विद्रोह किया था, उसका जो मूल कारण था वो नूरजहाँ थी। डॉक्टर बनारसी प्रसाद लिखते हैं कि शाहजहाँ की आरंभिक शिक्षा तथा उसके शासनकाल के आरंभिक दस वर्षों की घटनाओं के लिए यह जो रचना है, यह अत्यंत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट जो ग्रंथ है, उसका नाम भी है बादशाहनामा या पादशाहनामा, जो कि लाहौरी कृत है। इस ग्रंथ के लेखक है अब्दुल हमीद लाहौरी। बादशाहनामा के लेखक अब्दुल हमीद लाहौरी के जीवन के बारे में बहुत ही कम जानकारी प्राप्त होती है। केवल जो अमल ए साली के लेखक मोहम्मद सालिह सालिह के वर्णन से ही ज्ञात होता है कि जो अब्दुल हमीद लाहौरी था, वो उच्च कोटि का विद्वान था और उसकी जो मृत्यु थी, मृत्यु सोलह सौ चौपन ईस्वी में हुई। अब्दुल हमीद स्वयं अपनी रचना की भूमिका में लिखता है कि शाहजहाँ की यह इच्छा थी कि उसके जीवन काल की घटनाओं का इतिहास वे अबुल फजल की शैली में, शैली पर लिखे।
तो अब्दुल हमीद ने अबुल फजल की जो रचनाएँ थी, उन रचनाओं का अध्ययन किया था और वह उसकी शैली से परिचित था। जो अब्दुल हमीद लाहौरी है, वो शाहजहाँ के वजीर सादुल्ला खां का विशेष कृपा पात्र था और कजवीनी के पश्चात लाहौरी को राजकीय इतिहासकार के पद पर नियुक्त किया गया था। तो शाहजहाँ ने पटना से आगरा बुलाकर अपने शासनकाल का इतिहास अबुल फजल की शैली पर लिखने का आदेश दिया। चूँकि उस दौरान जो लाहौरी था, पटना रह रहा था तो शाहजहाँ ने उसको आगरा बुलाया कि आओ और तुम मेरे जो शासनकाल का इतिहास है वो अबुल फजल की शैली पर लिखो। शाहजहाँ के शासन के प्रथम 20 वर्षों का विस्तृत उल्लेख लाहौरी ने अपने इस ग्रंथ में किया है। लेकिन बाद में वृद्धावस्था के कारण लाहौरी इस ग्रंथ को पूर्ण नहीं कर सका, अर्थात इसको आगे नहीं लिख सका। लाहौरी ने अपने इस ग्रंथ को दो खंडों में विभाजित किया है। जो प्रथम खंड है उसमें सामान्य घटनाओं के वर्णन के साथ यथास्थान शाहजादों और तत्कालीन प्रमुख अमीरों का विवरण दिया गया है तथा तत्कालीन प्रमुख सूफी संतों, शेखों, विद्वानों, हकीमों, कवियों का भी उल्लेख लाहौर लाहौरी ने अपने इस ग्रंथ के प्रथम खंड में दिया है। ये विवरण भी वह क्रमबद्ध ढंग से करता है और इसमें वह अमीरों की श्रेष्ठता का ध्यान रखता है। आरंभ में वह नौ हजारी अमीरों से करता है और अंत में पाँच सौ सवार के मनसबदारों तक का विवरण देता है। तो जो दूसरा जो खंड है शाहजहाँनामा का, लाहौरी कृत शाहजहाँनामा का, इस दूसरे खंड में शाहजहाँ के शासनकाल की दसवें वर्ष से लेकर बीसवें वर्ष तक की घटनाओं का विवरण दिया है। इस खंड में, ये जो दूसरा खंड है, दूसरे खंड में उसने शाहजहाँ के दैनिक जीवन की छोटी छोटी गतिविधियों का भी वर्णन किया है। जैसे कि सम्राट ने किस दिन कितने लोगों को मनसबें, उपाधियाँ, खिलत प्रदान की, किन लोगों को नवीन पदों पर नियुक्त किया, कितने लोगों की पद वृद्धि की, किस सामाजिक समारोह पर सम्राट।
को भेंट के रूप में कितनी वस्तुएँ और कितने मूल्यवान हीरे जवाहरात प्राप्त हुए, ऐसी छोटी छोटी घटनाओं का वर्णन भी इसके जो दूसरा खंड है, इस दूसरे खंड में मिलता है। जो मुंतखब उल लुबाब के लेखक है खा, खाफी खां। खाफी खां द्वारा अपनी रचना में शाहजहाँ के शासनकाल के 20 वर्षों का जो विवरण है, वो लाहौरी के बादशाहनामा ग्रंथ के आधार पर ही लिखा गया है। नेक्स्ट ग्रंथ है बादशाहनामा या पादशाहनामा, जो कि मोहम्मद वारिस के द्वारा रचित है। तो बादशाहनामा या पादशाहनामा नामक ग्रंथ नाम पर तीन ग्रंथ लिखे गए हैं, जिनमें एक है कजवीनीकृत बादशाहनामा, दूसरा है लाहौरीकृत बादशाहनामा और तीसरा है मोहम्मद वारिस कृत बादशाहनामा। ग्रंथ के जो लेखक है मोहम्मद वारिस, जो कि लाहौरी के शिष्य थे। शाहजहाँ के शासन काल के अंतिम दस वर्षों की घटनाओं का वर्णन इस ग्रंथ में किया गया है तथा तत्कालीन सांस्कृतिक स्थिति पर भी लेखक ने प्रकाश डाला है। शाहजहाँ नामा भी कहते हैं। बादशाहनामा या पादशाहनामा जो ग्रंथ है मोहम्मद वारिस द्वारा रचित, इस ग्रंथ को शाहजहाँ नामा भी कहा जाता है। नेक्स्ट ग्रंथ है शाहजहाँ नामा या तारीख के शाहजहानी, लेखक है मोहम्मद सादिक। इस ग्रंथ में शाहजहाँ कालीन शासन के हालातों व अफसरों के संबंध में जानकारी प्राप्त होती है। नेक्स्ट है शाहजहाँ नामा और लेखक है इनायत खां। इस ग्रंथ में औरंगज़ेब के शासनकाल के प्रथम दस वर्षों का जो वर्णन लेखक ने किया इनायत खां ने, वो अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट ग्रंथ है अमल ए सालेह, लेखक है मोहम्मद सालेह। इस ग्रंथ में शाहजहाँ के अंतिम दो वर्षों का इतिहास वर्णित किया गया है। नेक्स्ट ग्रंथ है मुंतखब उल लुबाब, लेखक है मोहम्मद हासिम या खापी खां। मोहम्मद हासिम का जो अन्य नाम है वो है खापी खां। असली जो वास्तविक नाम था खापी खां का वो था मोहम्मद हासिम। इस ग्रंथ को तारीख ए खापी खां भी कहा जाता है। औरंगज़ेब ने अपने शासन का इतिहास लिखने पर पाबंदी लगा दी थी।
अतः उसके शासनकाल में खाफी खां ने जो ये ग्रंथ था, इस ग्रंथ को छिपा के रखा था, छिपा लिया था, लिख लिख तो रहा था लेकिन उसने इस ग्रंथ को प्रकाशित नहीं किया या प्रकाश में नहीं लाया। जब सम्राट मोहम्मद शाह का शासनकाल था तो उस दौरान यह ग्रंथ प्रकट किया। इसलिए हो सकता है मोहम्मद शाह ने उसको खाफी खां खाफी खां अर्थात छुपा हुआ की उपाधि विनोद में दी थी या ऐसे ही मनोरंजन के तौर पर हँसी मजाक में ही उसको खाफी खां कहकर पुकारा था, क्योंकि उसने ये जो अपना ग्रंथ है ये औरंगज़ेब के समय तो छुपा कर रखा और मोहम्मद शाह के समय इसको प्रकट किया। इतिहासकार डाउनसन का कहना है कि लेखक का नाम खाफी खां इस, इसलिए पड़ा क्योंकि उसके जो पूर्वज थे वो खुरासन प्रांत के ख्वाप नामक नगर में रहा करते थे। ख्वाप नामक नगर में रहने के कारण उसका जो नाम है वो खाफी खां पड़ गया। इसके पिता का नाम था ख्वाजा मीर। इसके पिता भी एक स्वयं ख्यातनाम इतिहासकार थे और औरंगज़ेब का जो भाई था मुराद बख्श, उसकी सेवा में उच्च अधिकारी के पद पर नियुक्त थे। जब उत्तराधिकार युद्ध के दौरान औरंगज़ेब ने मुराद को बंदी बनाकर उसका वध कर दिया तो खाफी खां के पिता औरंगज़ेब की सेवा में नियुक्त हो गए। तो पिता की नौकरी औरंगज़ेब की सेवा में होने के कारण खाफी खां औरंगज़ेब की सेवा में ही पला और बड़ा हुआ। सोलह सौ चौरानवे ईस्वी में खाफी खां को गुजरात के मुगल सूबेदार द्वारा एक विशेष कार्य के लिए शिष्टमंडल के रूप में अंग्रेज़ों के पास बम्बई भेजा गया। सम्राट फर्रुखसियर के शासनकाल में हैदराबाद के प्रथम निजाम निजामुल मुल्क ने खाफी खां को अपना दीवान भी नियुक्त किया था। चूँकि खाफी खां ने कई वर्षों तक राजस्व विभाग में कार्य किया था, अतः उसे राजस्व विभाग की अच्छी जानकारी थी। इसका ये जो ग्रंथ है मुंतखब उल लुबाब, इस ग्रंथ में भारत में मुगल साम्राज्य के संस्थापक बाबर के भारत पर आक्रमण से प्रारंभ और मुगल सम्राट मोहम्मद शाह के शासनकाल के पंद्रहवें वर्ष अर्थात सत्रह सौ तैंतीस ईस्वी तक का वर्णन खाफी खां ने लिखा है। डाउनसन ने, इतिहासकार हुए डाउसन, उन्होंने इस ग्रंथ को मुगल वंश का इतिहास कहा है।
किंतु औरंगज़ेब के पहले के मुगल बादशाहों के शासनकाल का जो भी वर्णन इस ग्रंथ में दिया गया है, वह बहुत ही संक्षिप्त है। अतः वे हमारे लिए अधिक उपयोगी नहीं है। लेकिन औरंगज़ेब और बाद के जो मुगल सम्राट हुए, उनका 1733 ईस्वी तक का इतिहास उसने बहुत विस्तार से लिखा है। औरंगज़ेब की विजयों, उसके शासनकाल की घटनाओं और बाद के मुगल सम्राटों का 1733 ईस्वी तक का जो वर्णन है, वो अत्यंत महत्वपूर्ण है। औरंगज़ेब एवं उत्तर मुगल कालीन सम्राटों के समय की राजस्व व्यवस्था का विस्तृत उल्लेख खाफी खां ने अपने ग्रंथ मुंतखब उल लुबाब में किया है। ये जो ग्रंथ है औरंगज़ेब के शासनकाल का आलोचनात्मक विवरण है। इस ग्रंथ में, इस ग्रंथ के विवरण से ही हमें ज्ञात होता है कि किस प्रकार औरंगज़ेब के समय इजारेदारी की जो प्रथा थी, उस प्रथा का प्रचलन अत्यधिक बढ़ गया था और जो राजस्व अधिकारी थे वो किसानों का भयंकर रूप से शोषण करते थे, जिसके कारण किसानों की जो दशा है अत्यंत खराब हो गई थी। खाफी खां ने मुगल साम्राज्य के पतन का जो मुख्य कारण है वो मुगल अमीरों का दो गुटों, ईरानी और तुरानी में बंट जाने को बताया है। अर्थात इस ग्रंथ में खाफी खां ने मुगल साम्राज्य के पतन के कारणों की भी आलोचनात्मक ढंग से विवेचना की है। ग्रंथ के दोष। खाफी खां ने संरक्षक निजामुद्दीन, निजामुल मुल्क के दोषों को छिपाने की कोशिश की है तथा निजामुल मुल्क की अत्यंतिक अत्यधिक प्रशंसा की है और अपने जो विरोधी थे, विरोधियों की बढ़ चढ़कर आलोचना की है। जैसे जब शिवाजी की मृत्यु हो जाती है तो खाफी खां लिखता है कि एक काफिर जहन्नुम में चला गया, किंतु कभी-कभी वे शिवाजी की तारीफ भी करता है, प्रशंसा भी करता है और लिखता है कि उन्होंने मस्जिदों, कुरान और नारी के अपमान करने की सख्त मनाही कर दी थी। किंतु इन दोस्तों के को छोड़कर जो कुछ खाफी खां ने लिखा है वह बहुत हद तक विश्वसनीय और महत्वपूर्ण है। सर यदुनाथ सरकार ने लिखा है कि उसकी जो शैली है विचार प्रधान है। उसके तत्कालीन समाज का वर्णन और कई घटनाओं के उल्लेख उसके ग्रंथ को दरबारी इतिहासों के रूखेपन से बचा लेते हैं। जो दक्षिण का वृत्तांत उसने विशेषतः अच्छा लिखा है। नेक्स्ट ग्रंथ है मासिर ए आलमगिरी। लेखक है साकी मुस्तैद खां, मोहम्मद साकी मुस्तैद खां। ये जो लेखक हैं ये औरंगज़ेब के समकालीन थे साकी मुस्तैद खां। और ये जो ग्रंथ है मासिर ए आलमगिरी ग्रंथ औरंगज़ेब के आदेश से लिखना शुरू किया और उसकी मृत्यु के तीन वर्ष बाद, अर्थात औरंगज़ेब की मृत्यु हुई थी 1707 ईस्वी में, और उसकी मृत्यु के तीन वर्ष बाद अर्थात 1710 ईस्वी में ये जो ग्रंथ है साकी मुस्तैद खां ने लिखकर पूर्ण किया। इस ग्रंथ की रचना साकी मुस्तैद खां ने सरकारी कागजों और व्यक्तिगत जानकारी के आधार पर की थी। औरंगज़ेब के शासनकाल के बारे में अत्यंत प्रमाणिक एवं विश्वसनीय ग्रंथ है, क्योंकि उसने खुद लिखा है कि उसको 40 वर्ष तक बादशाह के साथ साथ रहने का मौका मिला था और जो कुछ उसने लिखा है उसमें से बहुत सी घटनाएँ स्वयं उसने प्रत्यक्ष अपनी आँखों से देखी थी। ग्रंथ का जो दोष है मासिर ए आलमगिरी ग्रंथ का जो सबसे बड़ा दोष है वो है कि यह ग्रंथ बहुत ही संक्षिप्त ग्रंथ है, बहुत ही संक्षिप्त लिखा गया है। औरंगज़ेब का जो पूरा शासनकाल है इक्यावन साल का पूरा जो विवरण है वो केवल 541 पृष्ठों में लिखित है, जबकि मोहम्मद काजिम द्वारा अपने ग्रंथ आलमगीर नामा में प्रथम दस वर्षों का वर्णन ही 1107 पेजों में लिखा गया है। जदुनाथ सरकार का कहना है कि ये जो ग्रंथ है साकी मुस्तैद खां का मासिर ए आलमगिरी ग्रंथ, जदुनाथ सरकार ने इस ग्रंथ को मुगल राज्य का गजेटियर कहा है। मुगल राज्य का गजेटियर जदुनाथ सरकार ने किस ग्रंथ को कहा है? मासिर ए आलमगिरी ग्रंथ को। लेखक है मोहम्मद साकी मुस्तैद खां। नेक्स्ट है नुस्खा ए दिलकुशा। इस ग्रंथ के लेखक है भीमसेन बुरहानपुरी। ये एक हिंदू लेखक थे, हिंदू इतिहासकार थे, लेकिन इन्होंने अपने इस ग्रंथ की रचना फारसी भाषा में की। औरंगज़ेब के समय की घटनाओं, विशेषतः दक्षिण के युद्धों, मुगल अमीरों, मुगल दरबार आदि का विस्तृत विवरण भीमसेन ने अपने इस ग्रंथ में नुस्खा ए दिलकुशा में किया है। ये जो ग्रंथ है नुस्खा ए दिलकुशा, ये ग्रंथ औरंगज़ेब की दक्षिण नीति के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। सर यदुनाथ सरकार का कहना है कि ये जो ग्रंथ है अद्वितीय तथा बहुत महत्वपूर्ण जानकारी देने वाली रचना है। नेक्स्ट है फतुहात ए आलमगिरी। लेखक है ईश्वरदास नागर। ये भी एक हिंदू इतिहासकार या लेखक थे जिन्होंने फारसी भाषा में ग्रंथ लिखा फुतुहात ए आलमगिरी। ये जो ग्रंथ है ये औरंगज़ेब के शासनकाल के प्रारंभ से लेकर चौंतीसवें वर्ष तक का इतिहास है। और फुतुहात ए आलमगिरी ग्रंथ औरंगज़ेब की राजपूत नीति के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। अर्थात औरंगज़ेब की राजपूत नीति के बारे में जानकारी प्राप्त करने का एक प्रमुख स्रोत है फुतुहात ए आलमगिरी। मुगलकालीन इतिहास जानने का जो नेक्स्ट स्रोत है वो है खुला खुलासात उल तवारीख। लेखक है सुजान राय खत्री। इस ग्रंथ में महाभारत काल से लेकर औरंगज़ेब के शासनकाल तक की घटनाओं का विवरण लिखा गया है। और मुख्यतः ये जो खुलासात उल तवारीख ग्रंथ है, ये औरंगज़ेब के शासनकाल के लिए उपयोगी है। ग्रंथ की रचना हेतु लगभग 27 पूर्ववर्ती ग्रंथों की सहायता ली गई है। इसे भारत का सामान्य इतिहास भी कहा जाता है या इसमें इसमें महाभारत काल से लेकर औरंगज़ेब तक का विवरण है, अतः इसको भारत का सामान्य इतिहास भी कहा जा सकता है। नेक्स्ट ग्रंथ है आलमगीर नामा। लेखक है मिर्ज़ा मोहम्मद काजिम। बादशाह नामा के लेखक जो कजवीनी थे, कजवीनी का ही पुत्र है मिर्ज़ा मोहम्मद काजिम और इन्होंने जो अपनी रचना लिखी है वो है आलमगीर नामा। इस ग्रंथ की जो रचना है वो सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में की गई। ये स्तुति परक शैली पसंद आने के कारण जो मिर्ज़ा मोहम्मद काजिम की जो लिखने की शैली थी स्तुति परक थी, अर्थात तारीफ़ करने वाली शैली थी, प्रशंसा करने की शैली थी। तो ये शैली पसंद आने के कारण सम्राट से संबंधित असाधारण घटनाओं और विजय अभियानों को एक ग्रंथ के रूप में लिपिबद्ध करने का आदेश मिर्ज़ा मोहम्मद काजिम को दिया गया, जिस जिसके तहत ही इसने अपने ग्रंथ आलमगीर नामा की रचना की। औरंगज़ेब, जिन्हें आलमगीर भी कहा जाता है, के शासन के प्रथम दस वर्षों का इतिहास इस ग्रंथ में वर्णित है, आलमगीर नामा ग्रंथ में। इस ग्रंथ में औरंगज़ेब की तो जी भरकर प्रशंसा की गई, खूब तारीफ़ की गई, लेकिन दारा शिकोह के लिए वैसी अर्थात अप्रतिष्ठित और सुजा के लिए नाथुजा नाथुजा अर्थात कायर जैसे निम्न एवं अपशब्दों का प्रयोग किया गया है। लेकिन फिर भी औरंगज़ेब की तारीफ़ करने के बावजूद उसको ये ग्रंथ किसी कारण से पसंद नहीं आया और उसने आगे का वृत्तांत न लिखने का आदेश दिया। तो विद्यार्थियों, आज हमने मुगल कालीन भारतीय इतिहास की जानकारी प्राप्त करने हेतु कुछ महत्वपूर्ण ग्रंथों के बारे में अध्ययन किया, जिसके अंतर्गत हमने देखा कि बादशाहनामा या पातशाहनामा नामक तीन ग्रंथ जो कजविनी, लाहौरी और मोहम्मद सादिक के, मोहम्मद वारिस के द्वारा लिखे गए तथा शाहजहाँनामा नामक ग्रंथ मोहम्मद सादिक एवं इनायत खान द्वारा लिखे गए तथा अमल ए सालेह नामक ग्रंथ मोहम्मद सालेह द्वारा लिखित है। मुंतखब उल लुबाब जो ग्रंथ है वो मोहम्मद हासिम या खाफी खान के द्वारा रचित। और नेक्स्ट है मासिर ए आलमगिरी साकी मुस्तैद खान द्वारा रचित तथा नुस्खा ए दिलकुशा भीमसेन बुहार बुरहानपुरी द्वारा रचित। फुतुहात आलमगिरी लेखक है ईश्वरदास नागर और खुलासत उल तवारीख सुजान राय खत्री द्वारा रचित तथा सबसे अंत में हमने पढ़ा आलमगीर नामा जिसके लेखक मिर्ज़ा मोहम्मद काजिम। तो आज का हमारा ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।